नमस्कार मित्रों, Sarthak government job point YouTube channel आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। बहुत सारे विद्यार्थी और बहुत सारे उनकी परेशानियाँ, उनके सवाल, उन सवालों का जवाब ढूंढते ढूंढते उनको जवाब देते देते ऐसा लगता है कि मतलब मैं सवालों के महासागर में डूब चुका हूँ। सबसे पहले अगर आपको किसी भी तरीके की समस्या है, आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर सत्तानवे इक्कीस इकतालीस तेरह पचासी पर संपर्क करके अपनी समस्याओं के विषय में डिस्कस कर सकते हैं, उसका निदान प्राप्त कर सकते हैं और आपको उस पर टेक्स्ट बुक्स बने हुए उत्कृष्ट मटेरियल, स्टडी मटेरियल प्राप्त कराए जा रहे हैं, जो कि आपके लिए ultimate, TGT, PGT, TET, super TET, C TET, इन सभी भर्तियों में बहुत कारगर नोट्स है। आप उसे पढ़ लेंगे तो आपको कहीं अतिरिक्त पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो टेक्स्ट बुक्स बने हुए मैटर हमेशा से ही बेहतर होते हैं। गाइड वगैरह पढ़ने के बाद आप जो है डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे, आप गाइड जो है पढ़ करके उसको पास नहीं कर सकते, है ना। तो गाइड वगैरह मत पढ़िए, टेक्स्ट बुक से बने हुए मैटर पढ़िए, जो कि आपके लिए लाभप्रद होंगे, क्योंकि प्रश्न जो है वो टेक्स्ट बुक से ही आते हैं, ठीक है। एक आ, सवाल इस चीज़ के लिए है कि मतलब यदि मैं मेरिट आपके पक्ष में बता दूं, ठीक है ना, आपके मतलब अकॉर्डिंग मेरिट बता दूं, तब आप कहते हो बहुत अच्छा सर, बढ़िया है सर, बढ़िया है सर। अगर मेरिट जो है मतलब आपके विपरीत बता दो तो आप लोग उल्टा पुल्टा बोलने लगते हो, है ना। तो सबसे बड़ी समस्या तो यही है कि आखिर मतलब आपके सामने सच तो आना ही है, ठीक है, आपके सामने सच आना है। जैसे कि आज मैंने मतलब संस्कृत के लिए देखा कि बहुत सारे विद्यार्थी जो है मतलब एक शायद बहन थी, बोली कहीं कि आप झूठ बोल रहे हो, आपने पहले 110 बताया, अब 113 कह रहे हो। तो 113 तो मतलब जो है सामान्य वर्ग का हमने हमेशा से कहा है, 110 तो जो है मतलब ओबीसी की जाने की संभावना है, है ना। अगर ये चीज़ें हैं, हमने हमेशा से 112 13 जो है मतलब जनरल के लिए बोला है। 110 तो ओबीसी होगा, जनरल तो भूल जाए बिल्कुल से, उसकी संभावना एकदम ना के बराबर है, ठीक है। बालिका वर्ग में अप्लाई किए हैं तब उम्मीद है कि 109 तक हो जाएगा उनका बालिका वर्ग में, लेकिन जनरल अगर बालक वर्ग में सोच रहा है कि 110 पे हो जाएंगे तो मुश्किल है, ठीक है। ये चीज़ें स्पष्ट हैं एकदम से। और मैं मेरिट पे चर्चा नहीं करना चाहता क्योंकि मैं आपका दिमाग नहीं ख़राब करना चाहता। आप जब मतलब सोशल मीडिया से, फेसबुक से, व्हाट्सएप से जो मतलब मैटर लेकर के आते हो तो मुझे जो है मैसेज कर करके जो है मतलब आप ये पूछने लगते हो कि सर क्या ये सही है, क्या ये सही है। एक लोगों ने तो पूरी पूरी TGT के रिजल्ट हुए हमारे पास भेज दिए मतलब समझ में ही नहीं आ रहा था कि वो लिस्ट आखिर बनी ससुरी कहाँ से। उसमें 112, 115, 118, 123, हमके यार हद है, सब टपरे बैठे हैं इसमें जो है, है ना। ऐसा कुछ नहीं, वो सारी लिस्ट जो है वो फेक होती हैं। जैसे हम ही एक कंपेन कंपेन चला दें कि आप जो है मतलब अगर कितना मेरिट गेन किए हैं, कितना क्वेश्चन है, आप TGT के संबंधित विषय में अपना नाम ऐड करते जाइए। बहुत सारे विद्यार्थी होते कहते हैं हमारे बाप का कहा जाता है, लो बेटा आओ 115, 118, तो वो सब फेंक है, बकवास है, कुछ मतलब है नहीं उसका, ठीक है ना। वो सारी चीज़ें बकवास हैं। आप अफवाहों पे ध्यान मत दीजिए, मेरिट वही रहेगी, आपके प्रयास, आपकी मेहनत कभी बेकार नहीं जाएगी, इसके लिए आप बेफिक्र रहिए, निश्चिंत रहिए। हम बार बार इसी चीज़ के लिए इसीलिए बोलते हैं कि आप जो है डिप्रेस्ड मत होइए। मेरिट जो आपको बताई गई मेरिट वही जाएगी। हाँ, दो चार प्रश्न ऊपर नीचे किसी किसी विषय में हो सकता है, तो इसमें आप जो है वो मत करिएगा। बहुत सारे विद्यार्थी जो मतलब कहते हैं सबको होम साइंस से ही सर आपको जो है एलर्जी है, आप होम साइंस के बारे में नहीं बताते हैं। तो सामान्य वर्ग जो बालक में है, जनरल कैंडिडेट, वो अगर 95, 98 है तो उसका हो जाएगा, निश्चित है हो जाएगा, ठीक है ना। 110% है कि उसका चयन श्योर है। लेकिन अगर बालिका वर्ग में 90 प्लस भी है, उससे भी नीचे तो भी हो जाएगा बालिका वर्ग में, ठीक है ना। ओबीसी जो है आप जानते हैं जनरल से कम से कम दो प्रश्न नीचे ओबीसी रहेगा और 12-13 प्रश्न नीचे एससी रहेगा। एसटी तो जो है मतलब ज़्यादातर विद्यार्थी मिलते ही नहीं है। तो ये आपकी मेरिट जो है वो रहेगी होम साइंस में। और मैं और विषयों की मेरिट नहीं बताऊंगा, क्योंकि बताऊंगा तो आप उल्टा पुल्टा कमेंट करने शुरू कर देते हो, आपका भी दिमाग ख़राब होता है, उसके बाद कमेंट आपके पढ़ के मेरा भी दिमाग ख़राब होता है। तो इससे बेहतर है कि आप रिजल्ट, कल मीटिंग होने चल रही है बोर्ड की, और कल हो सकता है कि आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाए, ठीक है ना। तो ये मतलब एक महत्वपूर्ण अपडेट है, बहुत ही बिग अपडेट है, क्योंकि कल मंगलवार है, कल चयन बोर्ड की मीटिंग होगी और मीटिंग होते ही आपके जो है सात विषयों के प्रवक्ता के रिजल्ट और TGT के समस्त विषयों के रिजल्ट एक साथ आपके जारी हो जाएंगे। आप इसके लिए परेशान मत होइए। एलटी ग्रेड के लिए बहुत सारे विद्यार्थी एक पत्र के माध्यम से जो है मतलब परेशान किए हुए हैं कि सर ये क्या है ये। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो अधियाचन लेने का जो मतलब आप सोच रहे हैं कि वो पत्र अभी जारी हुआ है, अधियाचन तो चयन जो है लोक सेवा आयोग को बहुत पहले प्राप्त हो चुका है। ये एक डेली रूटीन होता है, जो मतलब पद कहीं और अन्यत्र चयनित होने के बाद खाली होते हैं, जो पद जो है पुरानी भर्तियों के बाकी हैं, जो पद जो है मतलब प्रमोशन के द्वारा खाली हो गए हैं, ऐसे पदों का ब्यौरा मांगा गया तो आप उसके लिए डिस्ट्रैक्ट मत होइए, परेशान बिल्कुल मत होइए कि अभी अधियाचन मांगा है। अधियाचन मांगने की प्रक्रिया तो बहुत पहले ही मतलब गुजर चुकी है भैया। अधियाचन तो जो है लोक सेवा आयोग को बहुत पहले प्राप्त होगा। अब तो आपका विज्ञापन आना है मेरे भाई, November में आपका विज्ञापन आ रहा है तो अधियाचन कब मांगेंगे? अधियाचन अधियाचन सब हो चुका है, परेशान मत होइए उसके लिए, ठीक है ना। तो वो सारे पत्र जो है वो नियमित चीज़ है, ऐसा नहीं कि वो फेंके, वो सही है, लेकिन वो उनका डेली जो है रूटीन है, डेली प्रक्रिया है, तो आप उसके लिए परेशान मत होइए बिल्कुल भी, ठीक है ना, परेशान बिल्कुल मत होइए। आपका November में एलटी ग्रेड का विज्ञापन आ रहा है और TGT पीजीटी का भी विज्ञापन आपका November में आएगा। सुपर टेट आपका दिसंबर में विज्ञापन जारी हो जाएगा, इसके लिए भी बिल्कुल भी परेशान मत होइए आप। तो ये मैं आपको एकदम कंफर्म कर देना चाहता हूँ, आप तैयारियों में लग जाइए और बिना तैयारी के कुछ भी मुमकिन नहीं है। अगर रिजल्ट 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 जपते रहेंगे ना तो रिजल्ट आने के बाद और डिप्रेशन में आप चले जाओगे। तो उम्मीदें मतलब कम ही रखिए, उम्मीदें ज़्यादा रखेंगे जब वो टूटती हैं तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो ऐसा प्रयत्न करिए कि आप जो है ताकि मतलब नई ऊर्जा के साथ, नए जो है मतलब सपनों के साथ आप आगे बढ़ सकें और मेहनत के साथ जो है वो तैयारी पे अपने लग सकें। उस कंडीशन में अपने आप को रखिए, ठीक है। तो कल मीटिंग है चयन बोर्ड की, बहुत अहम मीटिंग है, आपके रिजल्ट के लिए मीटिंग है, ये कंफर्म हो गया है। आज जो वार्ता हुई है वो मतलब बहुत ही सारगर्भित वार्ता हुई है। कल इसी बेस के लिए जो है मीटिंग की जा रही है, उसमें सभी गणमान्य सदस्य, अध्यक्ष वगैरह शामिल रहेंगे। तो मतलब आप उसके लिए परेशान बिल्कुल मत होइए। कल की डेट में आपके रिजल्ट पे मोहर लग जाएगी और हो सकता है कि कल शाम तक या देर रात तक आपको रिजल्ट देखने के लिए मिल जाए। तो बने रहिए Sarthak government job point YouTube channel पर। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए वीडियो को। और जो है अगर आपकी कोई समस्या है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर सत्तानवे इक्कीस इकतालीस तेरह पचासी पर संपर्क कर सकते हैं। आप वीडियो के कमेंट में बॉक्स में भी जा कर के अपनी समस्याएं बता सकते हैं और समय मिलते ही आपके सवालों का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। तो Sarthak government job point YouTube channel को अपना स्नेह, अपना प्यार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको। बीपीएड वाले विद्यार्थी परेशान ना हो, उनके बारे में भी अपडेट कुछ मिल रही है, शाम तक आपको उसकी भी बारे में अपडेट दिया जाएगा, ठीक है। टेट वोट का नंबर सुपर टेट में नहीं जुड़ेगा, परेशान बिल्कुल मत होइए, ठीक है। सुपर टेट में एकेडमिक बीस परसेंट रहेगी और अस्सी परसेंट आपका सुपर टेट रहेगा, तो आप उसके लिए बिल्कुल भी जो है परेशान मत होइए, ठीक है। धन्यवाद, आप सभी का दिन शुभ हो।